दोस्तों नमस्कार, ऑनलाइन गुरुकुलम में आपका स्वागत है। दोस्तों हमारी मध्य प्रदेश की सीरीज चल रही है और इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के धार्मिक स्थल देखेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने पुरातात्विक स्थल के बारे में बता दिया हूं, जिसमें हमने पुरातात्विक स्थल, शैल चित्र, गुफाओं के बारे में पूरा वीडियो हमने देख लिए हैं। तो चलिए आज इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के धार्मिक स्थल देखेंगे। इसकी PDF के लिए आप हमारे Telegram channel Gurukulam Indore, एक बार ध्यान दें, Gurukulam Indore सर्च करके जा सकते हैं या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों एक बात और मैं आपकी जानकारी मिला दूं, यदि देखिए इतना लंबा वीडियो बनता है आधे घंटे का, 45 मिनट का, इसमें एक आध कोई माइनर सी मिस्टेक हो जाती है तो उसको आप कमेंट्स करके जो है अच्छा कमेंट्स उसमें कर दें तो उसको मैं पिन कर दूंगा, या फिर मेरे संज्ञान में भी आता है तो मैं उसका आंसर जो है पिन कर दूंगा। तो ऐसा आपको कन्फ्यूज़न कोई भी कुछ भी क्वेश्चन लगता है तो आप एक बार कमेंट्स करें या कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर चेक कर लें, वहाँ पर यदि कोई गलती हो गई है गलती से भी तो उसको वहाँ पर हम पिन कर देते हैं। जान के तो कोई गलती नहीं होती है दोस्तों, ठीक है। चलिए तो आ, हम शुरू करते हैं पर्यटन स्थल, और लाइक ज़रूर करें आप, मैं आपके लिए अच्छे अच्छे इस तरह से क्वेश्चंस लेके आ रहा हूं। चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर मां अमका झमका मंदिर स्थित है? तो मध्य प्रदेश के कौन सा स्थान है जहां पर मां अमका झमका मंदिर स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा अमझेरा धार में, ठीक है। कहाँ पर? अमझेरा धार में यह स्थित है। अमका झमका मंदिर जो है यह द्वापर युग, मतलब कि भगवान श्री कृष्ण वाला जो युग था उस युग का है, और इस स्थान को हम कुंदनपुर के नाम से भी जाना जाता था। प्राचीन काल में इस स्थान को कुंदनपुर के नाम से जानते थे। माँ अमका झमका मंदिर से श्री कृष्ण ने रुक्मणी का हरण किया था, ऐसा जो है मान्यताएं हैं। इस बात को याद रखें। माँ अमका झमका मंदिर कहाँ पर है? अमझेरा में है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले में रेणुका माता का मंदिर है? तो रेणुका माता का मंदिर है मध्य प्रदेश के किस जिले में है? सबसे पहले मैं इनकी जानकारी दे दूं। रेणुका जो माता थी यह दोस्तों भगवान परशुराम की माँ थी। क्यों थी? भगवान परशुराम की यह माँ थी। और भगवान परशुराम के पिता का नाम क्या था? जमदाग्नि, ठीक है। जमदाग्नि ऋषि हम इनको बोलते हैं, जो कि भगवान परशुराम के पिता थे। तो यहाँ पर पूछा है आपसे माँ रेणुका देवी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसका आंसर रहेगा भिंड में। कहाँ पर? भिंड जिला इसका करेक्ट आंसर रहेगा। इनके बारे में हम देख लेते हैं। देखिए तो जो भगवान परशुराम के पिता हैं जमदाग्नि, इनका आश्रम जानापाव पहाड़ी महू इंदौर के पास में है। जानापाव से ही चंबल नदी का उद्गम स्थल है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न है, मध्य प्रदेश में ऐसा अनूठा शिवलिंग जो अपनी धुरी के चारों ओर घूमता कहाँ पर स्थित है? तो ऐसा अनूठा शिवलिंग है जो कि अपनी धुरी के चारों ओर घूमता है, यह कहाँ पर है? श्योपुर जिले में स्थित है। कहाँ पर है? श्योपुर जिले में यह स्थित है। यह इसको कहाँ से लेकर आया गया दोस्तों? इस शिवलिंग को महाराष्ट्र के सोलापुर से लाया गया था। यह प्रश्न पूछा गया है इसलिए बता रहा हूं मैं। और श्योपुर में गोंडवंशी शासक थे, उनका नाम क्या था? राजा पुरुषोत्तम दास ने सन 1772 में, कब? सन सत्रह सौ बाईस में, ठीक है, यहाँ पर ध्यान दें बहत्तर नहीं, 1722 में स्थापित कराया था। और आपको पता है श्योपुर का नाम जो है यह शिवनगरी के रूप में भी हम इसको जो है उस समय बसाया गया था। किसके लिए? शिवनगरी के रूप में उस समय इसको बसाया गया था। इसका नाम ही आगे चल के श्योपुर पड़ गया। चलिए आगे चलते हैं, हम अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है मध्य प्रदेश में चौंसठ योगिनी मंदिर कौन से स्थान पर है? याद रखें आप, चौंसठ योगिनी मंदिर मध्य प्रदेश में तीन स्थान पर है, लेकिन यहाँ पर आपसे तीनों स्थान के बारे में पूछा है। तो सबसे पहले हम देख लें, पहला चौंसठ योगिनी मंदिर खजुराहो में है, ठीक है, कहाँ पर है? खजुराहो में है। मितावली मुरैना में भी है और आपका भेड़ा घाट में भी यह स्थित है। तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। एक छोटी सी मैं आपको जानकारी दे दूं, जो हमारा संसद भवन है दिल्ली में स्थित है, यह संसद भवन की डिजाइन जो की गई है वह कहाँ से प्रेरित है? जो मितावली, जो मुरैना वाला जो चौंसठ योगिनी मंदिर है, इसकी डिजाइन से ही इस मंदिर जो है हमारे संसद भवन का डिजाइन किया गया है, यहीं से इसकी प्रेरणा ली गई है। यह क्वेश्चन बनेगा यदि आपके एग्जाम में, पहले भी बने हैं, यदि आगे बनता है तो आप इसमें मितावली मुरैना लगाएं। चलिए, तो चौंसठ योगिनी मंदिर तीन जगह, खजुराहो, मितावली और भेड़ाघाट। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा गुप्तकालीन मंदिर मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? तो गुप्तकालीन मंदिर है यह जो है मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है, तो इसका आंसर कौन सा रहेगा? इसका आंसर रहेगा दस अवतार मंदिर। कौन सा रहेगा? दस अवतार मंदिर इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नचना कुठार का जो मंदिर है यह कहाँ पर स्थित है? यह यह पन्ना जिले में स्थित। कहाँ पर स्थित है? यह पन्ना जिले में स्थित है। और आगे हम देखते हैं इसमें तिगबा का जो मंदिर दिया है यहाँ पर विष्णु मंदिर, तिगबा का जो विष्णु मंदिर है जबलपुर जिले में दिया गया है। और यहाँ पर भुमरा का शिव मंदिर सतना जिले में दिया गया है। कहाँ पर है? भुमरा का शिव मंदिर सतना जिले में दिया गया है। दस अवतार मंदिर जो है यह भी गुप्तकालीन है, लेकिन यह जो है उत्तर प्रदेश में स्थित। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में स्थित है, जो कि ललितपुर में पड़ता है। कहाँ पर? जो कि ललितपुर में है पड़ता है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर सतना जिले में स्थित नहीं? यहाँ पर आपसे पूछा है सतना जिले में स्थित कौन सा मंदिर नहीं है, इसको आप ठीक कर लें। सतना जिले में स्थित कौन सा मंदिर नहीं है? तो इसका आंसर रहेगा लोकेश्वर नाथ, ठीक है। लोकेश्वर नाथ मंदिर जो है सतना जिले में स्थित नहीं है। लोकेश्वर नाथ का मंदिर रीवा जिले में स्थित है। बाकी आप देखें यहाँ पर माँ शारदा का मंदिर कहाँ पर है? यह मैहर में स्थित है, सतना में स्थित है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर दिख रहा है जालपा देवी का मंदिर, यह भी कहाँ पर है? नागौद सतना में है। और पतियान दाई का मंदिर यह कहाँ पर है? उचेहरा सतना जिले में स्थित। कहाँ पर है? उचेहरा सतना जिले में यह मंदिर स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है मध्य प्रदेश में योगिनी माता का मंदिर, ठीक है, योगिनी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? योगिनी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है दोस्तों? यह रीवा जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? रीवा जिले में स्थित है। लेकिन रीवा जिले में कहाँ पर स्थित है? सिरमौर में। यहाँ पर सारे ऑप्शन रीवा दिए गए हैं, तो सिरमौर रीवा में यह मंदिर स्थित है, योगिनी माता का मंदिर। आपके सिलेबस में MPPSC में भी आप देखें इसमें धार्मिक पर्यटन स्थल भी स्पेशल लिखा हुआ है, तो इस तरह के क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना है।
कंकाली देवी मंदिर, तो कंकाली देवी मंदिर यदि आपसे पूछ ले दोस्तों तो यह कहाँ पर है? शहडोल जिले के सोहागपुर में। कहाँ पर? शहडोल जिले के सोहागपुर में स्थित है। इस मंदिर को किसने निर्माण करवाया था? कलचुरी राजाओं ने निर्माण करवाया था। क्या मुझे आप कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं कि वर्तमान में जो प्राचीन कालीन जो कलचुरी राजवंश रहा है, ये किस एरिया में इन्होंने शासन किया था? आप कमेंट्स करें, मुझे बताएं, ठीक है। जो जिसका अच्छा कमेंट्स रहेगा उसको मैं पिन कर दूंगा, वो सबसे ऊपर ही दिखेगा। आगे हम देखते हैं मध्य प्रदेश में महामृत्युंजय मंदिर स्थित है। तो महामृत्युंजय का मंदिर कहाँ पर स्थित है दोस्तों? यह रीवा जिले में स्थित है। आपको पता होना चाहिए कि महामृत्युंजय का मेला लगता है जो कि रीवा में प्रतिवर्ष इसका मेला भी यहीं पर इसी स्थान पर लगता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है, यह आपसे पूछा है। तो कुछ ऑप्शन नीचे दिख रहे हैं, हम देख लेते हैं। राजराजेश्वरी मंदिर यह कहाँ पर है? रामनगर मंडला में है, यह तो करेक्ट है दोस्तों, ठीक है। आगे हम देखते हैं पंचपटा पंचमटा मंदिर जो है आधारताल जबलपुर में है, ठीक, जबलपुर के रहने वाले आप जान सकते हैं इसको। ज्वालामुखी मंदिर रोहनिया शहडोल में है। दलदली माता का मंदिर जो है यह मंडला में स्थित नहीं है, ठीक है, दलदली माता का मंदिर मंडला में स्थित नहीं है, यह आपका ऑप्शन करेक्ट रहेगा। आपसे पूछा था कौन सा मंदिर कौन सा सुमेलित स्थान नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर आपसे सुमेलित नहीं है यह पूछा है आपसे, तो कौन सा स्थान यहाँ पर सुमेलित नहीं रहेगा दोस्तों? तो इसका कौन सा, इसका आंसर जो रहेगा डी ऑप्शन। कौन सा? डी ऑप्शन। धनुषधारी मंदिर कहाँ पर है? यह पन्ना जिले में ना होकर छतरपुर जिले में है। बाकी तिलक सिंदूर मंदिर इटारसी में है, मुक्तागिरी बैतूल जिले में है, पिसनहारी मंदिर गंजवा सौदा में है। अभी हाल में गंजवा सौदा में एक बहुत दर्दनाक हादसा भी हुआ है, तो अब इससे याद रखें, ठीक है। आप इसी से याद रख सकते हैं कि कैसे पिस के, जैसे कि कुएं में गिर के वो कुछ लोगों की मौत हो गई, तो अब पिस के लोगों की याद हो गई। तो पिसनहारी का मंदिर, उनका पूरी पीड़ा हर ले भगवान, आप यही कामना करें। आगे हम देखते हैं मध्य प्रदेश में भीलटदेव मंदिर कहाँ पर स्थित है, ठीक है, यह आपसे पूछा है भीलटदेव मंदिर कहाँ पर स्थित है। तो भीलटदेव मंदिर दोस्तों यह कहाँ पर स्थित है? बड़, जो है बड़वानी में स्थित है। कहाँ पर है? बड़वानी के नागलवाड़ी में। कहाँ पर? बड़वानी के नागलवाड़ी में यह स्थित है। यहाँ पर नागपंचमी को प्रतिवर्ष यहाँ पर मेला लगता है और लाखों श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, मध्य प्रदेश में गौरी सोमनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? फेमस है यह, स्टार आप इसमें लगाएं, गौरी सोमनाथ मंदिर। तो मध्य प्रदेश में गौरी सोमनाथ का जो मंदिर है, ऑप्शन हम देख लेते हैं नीचे, यह है खंडवा के ओमकारेश्वर में। कहाँ पर है? खंडवा के ओमकारेश्वर में यह मंदिर स्थित है। इसको हम गौरी सोमनाथ मंदिर के नाम से जानते हैं। धार्मिक स्थल है। आप यदि ओमकारेश्वर जाते हैं तो इस मंदिर में आप ज़रूर जाते होंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं यहाँ पर, परमार शासक राजा भोज ने भोजेश्वर मंदिर किस उपलक्ष्य में बनवाया था? तो भोजेश्वर मंदिर परमार शासक राजा भोज ने किस उपलक्ष्य में बनवाया था? ऑप्शन हम देख लेते हैं। सबसे पहले महमूद गजनवी से प्रतिशोध लेने के बाद विजय उपलक्ष्य के रूप में, ठीक है, यह ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है उत्तर भारत में सोमनाथ मंदिर की तर्ज पर, यह भी सही है, ठीक है। मध्य भारत का सबसे बड़ा शिवलिंग स्थापित करने के उद्देश्य से, सभी ऑप्शन सही है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। सभी जितने ऑप्शन दिए गए हैं सारे ऑप्शन यहाँ पर सही हैं दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। प्रश्न है आपकी स्क्रीन के सामने, मध्य प्रदेश में नाच चांद मंदिर कहाँ पर स्थित है? यह कहाँ पर स्थित दोस्तों? पन्ना जिले में यह स्थित है। कहाँ पर है? पन्ना जिले में यह स्थित है। यह पन्ना जिले का प्रसिद्ध दार्शनिक स्थल है। ओरछा स्थित राम राजा मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ओरछा स्थित राम राजा मंदिर का निर्माण किसने करवाया था दोस्तों? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो है निर्माण बुंदेला शासक थे। कहाँ थे? ओरछा के बुंदेला शासक मधुकर शाह ने करवाया था। किसने करवाया था? ओरछा के बुंदेला शासक मधुकर शाह ने इसको करवाया था। और इस मंदिर में जो मधुकर शाह हैं, इनकी पत्नी है, पत्नी का नाम था कुंवर गणेश, ठीक है, तो कुंवरी गणेश इनका नाम था। इन्होंने भगवान श्री राम की मूर्ति अयोध्या से लाकर यहाँ पर प्रतिस्थापित की थी। इन बातों को आप याद रखें, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं मध्य प्रदेश में धूमावती मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो धूमावती मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो यह दतिया में स्थित है। कहाँ पर स्थित दोस्तों? यह दतिया में धूमावती मंदिर स्थित है। दतिया में पीताम्बरा पीठ नामक स्थान पर यह जो है, जहाँ पर पीताम्बरा देवी का मंदिर है, यहीं पर यह जो है स्थित है। नेक्स्ट हम देखते हैं मध्य प्रदेश में महाभारत कालीन माँ बगलामुखी देवी का मंदिर। तो बगलामुखी देवी का मंदिर यदि आपसे पूछ ले तो कहाँ पर है दोस्तों? यह यह आगर मालवा में। कहाँ पर है? आगर मालवा में। इसका करेक्ट आंसर रहेगा आगर मालवा के नलखेड़ी में, ठीक है। आगर मालवा यहाँ पर इसका ऑप्शन इस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो नलखेड़ी में यह स्थित है जो कि आगर मालवा में पड़ता है। यह चलिए ठीक है, देखिए यहाँ पर एक प्रश्न और बन सकता है कि जो बगलामुखी देवी का मंदिर है, इसको जो 12 वर्ष के वनवास में जो पांडव आए थे, इन्होंने बगलामुखी देवी को यहाँ पर इनकी स्थापना की थी, ठीक है। यदि आपसे पूछ ले कि बगला, ऐसी ऐसी मानता है कि महाभारत कालीन जो बगलामुखी देवी है इसकी स्थापना किसने की थी? पांडवों ने की थी इसकी स्थापना। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश में पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो पशुपतिनाथ मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो देखिए ऑप्शन हम में हम देख के इसमें बता पाएंगे। सबसे पहले एक ऑप्शन ऊपर हमें मंदसौर दिख रहा है, दूसरा ब्यौरा दिख रहा है। तो मंदसौर में भी है और ब्यौरा में भी है, दो पशुपतिनाथ के मंदिर मंदसौर में हैं, ठीक है। देखिए एक पशुपतिनाथ का जो मंदिर है मंदसौर के शिवना नदी के किनारे यह स्थित है और दूसरा राजगढ़ में ब्यौरा के पास में यह जो है स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ब्यौरा के पास में यह स्थित है दोस्तों। आगे हम देखते हैं, दोस्तों प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, मध्य प्रदेश का वह धार्मिक स्थल जहां उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के समय शांति हेतु एक यज्ञ किया गया था। देखिए यह प्रश्न एग्जाम में बना हुआ है इसलिए मैंने इसमें डाला हूं। तो आप देखें यहाँ पर, तो यह दतिया शहर में स्थित है और यहाँ पर स्वामी जी महाराज, इनका नाम ही है स्वामी जी महाराज द्वारा माँ पीताम्बरा पीठ या जिनको हम बगलामुखी के नाम से जानते हैं, इन्होंने उन्नीस सौ बासठ में यहाँ पर भारत चीन युद्ध के बीच में, भारत चीन जब युद्ध चल रहा था तो शांति के लिए यहाँ पर यज्ञ किया था। तो कहाँ पर किया था दोस्तों, इसका ऑप्शन क्या रहेगा? इसका ऑप्शन रहेगा ए ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, अनूपपुर जिले में स्थित मच्छेंद्रनाथ मंदिर एवं पातालेश्वर मंदिर किसने निर्मित करवाया था? तो मच्छेंद्रनाथ मंदिर और पातालेश्वर मंदिर किसने निर्मित करवाया था यह आपसे पूछा जाए तो किसने निर्मित करवाया था? यह था कर्णदेव। ठीक है, अब जो कर्णदेव कौन है दोस्तों? यह कलचुरी वंश के महाप्रतापी शासक रहे हैं। दोस्तों एक बात और, कल मैंने देखिए कल तीन चार बच्चों को बहुत सारे कन्फ्यूज़न हुए। कल मैंने आपको तीन चार प्रश्न ऐसे बताए थे जो कि कन्फ्यूजन वाले थे और मैंने उनको दूसरे प्रश्न से भी कोरिलेट किया था। जैसे कि पांडव गुफा आपको पूछा गया था, लेकिन उसमें मैंने पांडव आपको जलप्रपात ही बता दिया कहाँ पर स्थित है। इसी तरह से मच्छेंद्रनाथ की जो गुफाएँ हैं, ठीक है, और मगेंद्रनाथ की जो गुफाएं हैं, इनके बारे में मैंने आपको बता दिया था, ठीक, कहाँ पर स्थित है। और एक प्रश्न और आ गया था, आज मैंने कमेंट्स देखा उसका उसका जवाब भी दिया। मैंने कल प्रश्न आपसे पूछा था कि जो तुलसी संग्रहालय है ये कहाँ पर स्थित है। पिछले प्रश्न में मैंने बताया था तुलसी संग्रहालय कहाँ पर स्थित है, रामबन सतना में यह स्थित था, लेकिन और इसकी स्थापना जो तुलसी संग्रहालय है उसकी 1978 में की गई थी। लेकिन आज एक प्रश्न आया कि मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें कन्फ्यूज़न है करके, इस तरह से एक प्रश्न आया और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई। मैं आपको बता दूं, तुलसी संग्रहालय अलग है और राष्ट्रीय तुलसी सम्मान अलग है। तुलसी संग्रहालय की स्थापना वर्ष 1978 में की गई थी और राष्ट्रीय तुलसी सम्मान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, पहले आप नेट में सर्च कर लिया करें और उसके बाद भी यदि कभी हमसे गलती हो जाती है तो उसको आप जो है बता दें ताकि हम उसको पिन कर दें और भी बच्चों को इसमें हेल्प मिल सके। चलिए कोई बात नहीं, आगे हम चलते हैं। तो इसका आंसर कर्णदेव रहेगा। कर्णदेव कलचुरी वंश के जो है महाप्रतापी शासक रहे हैं। मध्य प्रदेश में मंगलनाथ मंदिर और चिंतामणि मंदिर, चिंतामणि गणेश मंदिर है, कहाँ पर स्थित है? उज्जैन में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उज्जैन में है स्थित है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश का वह प्रसिद्ध मंदिर जहां आज भी काल भैरव को सुरापान शराब का भोग लगता है। तो यहाँ पर आप जाएंगे उज्जैन में काल भैरव के पास में, तो यहाँ पर मदिरा इनको पिलाई जाती है काल भैरव जी को, ठीक है। और इसकी स्थापना जो है इस मंदिर की उज्जैन में ग्यारहवीं शताब्दी में परमार काल में इसकी स्थापना की गई थी। और यहाँ पर भोग लगाया जाता है किसका? सुरापान शराब का भोग यहाँ पर लगाया जाता है काल भैरव जी को। साक्षात आप जाएंगे तो पूरी शराब यहाँ पर वो आप पिलाएंगे, सारी शराब अंदर चल जाती है।
आगे हम देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यह प्रश्न आपसे पूछ रहा है। तो प्रश्न आप देखें यहाँ पर कांच मंदिर यह इंदौर में स्थित है, चौबीस खंबा मंदिर यह उज्जैन में स्थित है, ठीक है, चौबीस अवतार मंदिर ओमकारेश्वर में स्थित है। लेकिन भूतनाथ मंदिर जो है यहाँ पर कहाँ पर स्थित है दोस्तों? यह यह देखिए जो भूतनाथ जो मंदिर है, यह भूतनाथ मंदिर कहाँ पर है? रायसेन जिले में स्थित है, ठीक है। रायसेन जिले के आशापुरी नामक एक स्थान है, यहाँ पर भूतनाथ मंदिर स्थित है। आपको इस तरह का प्रश्न इसलिए दिया है क्योंकि जो भूतनाथ का एक मेला लगता है वह कहाँ पर लगता है? बैतूल में लगता है। भूतनाथ का मेला बैतूल में लगता है। भूतनाथ का मंदिर रायसेन जिले में आशापुरी नामक स्थान पर है। इस बात को आप भूलेंगे नहीं, मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं। चलिए आगे हम चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश में उन्नाव बालाजी का मंदिर कौन सी नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, उन्नाव बालाजी का मंदिर कौन सी नदी के तट पर स्थित है? देखिए इसको यह पहुज नदी के तट पर स्थित है। किस नदी पर? पहुज नदी के तट पर स्थित है, जिला दतिया में। कहाँ पर? जिला दतिया में। इसको हम उन्नाव बालाजी या सूर्य मंदिर के नाम से भी जानते हैं। ऐसी मानता है कि इस मंदिर में एक तालाब या झील है, यहाँ पर यदि कोई चर्म रोगी स्नान कर लेता है तो उसका चर्म रोग दूर हो जाता है। सूर्य मंदिर में यहाँ पर सूर्य यंत्र की स्थापना की गई है। एकमात्र मंदिर ऐसा ऐसा बताया जाता है कि एकमात्र ऐसा मंदिर है दतिया का जहाँ पर सूर्य यंत्र की स्थापना की गई है और आदि शंकराचार्य ने इसकी स्थापना की थी। सूर्य यंत्र की जो स्थापना की थी यहाँ पर, ठीक है, उन्नाव बालाजी मंदिर में, जिसको सूर्य मंदिर भी बोलते हैं, किसने की थी? आदि शंकराचार्य जी ने इसकी स्थापना की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है इरेन पुल, जो एक मिनट प्रश्न थोड़ा गड़बड़ है। इरेन पुल जो स्नान पुल है, बिल्कुल सही है। इरेन पुल जो स्नान पुल है यह कहाँ पर स्थित है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो इरेन पुल कहाँ पर है? पचमढ़ी में। यदि आप पचमढ़ी गए हो तो यहाँ पर इरेन पुल, इरेन पुल के अलावा में फेरी पुल भी मिलते हैं जो कि पर्यटनीय स्थल हैं। यदि आप पचमढ़ी जाएंगे तो इन पुलों में जरूर जाएंगे, इरेन पुल में भी जाएंगे, फेरी पुल में भी जाएंगे। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है थोड़ा सा पुराना प्रश्न है लेकिन इस तरह के प्रश्न बन जाते हैं। तो आप देखें Madhya Pradesh state tourism board of the year 2013 का किसको जीता है या मध्य प्रदेश ने जीता था? आपको ये ध्यान दिला दूं 2016 का भी मध्य प्रदेश ने जीता था, जिसको 2017 में मिला था। इस बात को आप याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है मध्य प्रदेश पर्यटन विकास सॉरी मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? तो मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में गोविंदा को चुना गया है। किसको चुना गया है दोस्तों? यहाँ पर डी ऑप्शन आप देखें, गोविंदा को यहाँ पर यह चुना गया है। इसके अलावा अमिताभ बच्चन तो आप जानते हैं, अमिताभ बच्चन गुजरात पर्यटन बोर्ड के ब्रांड एम्बेसडर हैं। अच्छा, मध्य प्रदेश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो अभियान चल रहा है, इसकी ब्रांड एम्बेसडर कौन है, क्या आपको पता है? कमेंट्स बॉक्स में मुझे बता दें, ठीक है, हमें भी पता चल जाए कौन है। असीरगढ़ के किला, किस जिले में स्थित है? असीरगढ़ का किला यदि आपसे पूछ ले तो किस जिले में स्थित है दोस्तों? यह है बुरहानपुर में। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। और इसका निर्माण जो है एक अहीर राजा थे, उनका नाम था आशा, ठीक है। अहीर राजा आशा ने यहाँ पर करवाया था। आशा देवी की प्रतिमा व मंदिर यहाँ पर स्थापित है और 10वीं शताब्दी में निर्मित यह मंदिर शिव मंदिर है, ठीक है। तो जो आशा जो किला है यहाँ पर, यहाँ पर आशा देवी का मंदिर है और यह मंदिर जो है शिव मंदिर है। व्यापम द्वारा पूछा गया यह प्रश्न है। नेक्स्ट है, बाघ की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? तो बाघ की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? यह धार जिला, धार जिले में स्थित है। कल भी हमने इनके बारे में, गुफाओं के बारे में बहुत डीप में पढ़ लिया है। तो इन गुफाओं को, जो बाघ की गुफाएं हैं, इन गुफाओं को महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के अजंता में जो गुफाएं स्थित हैं इनके समकक्ष माना जाता है, या फिर अजंता की जो गुफाएं हैं इनसे इनकी तुलना की जाती है। विंध्याचल की पहाड़ियों में यह स्थित है। यह गुफा जो बाघ की गुफाएं हैं विंध्याचल पहाड़ियों में पड़ती हैं, ना कि सतपुड़ा में पड़ती है। कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं आप। तो विंध्याचल पहाड़ियों में यह पड़ती हैं। यहाँ पर वर्तमान में जो सुरक्षित या यहाँ पर जो शेष गुफाएं बची हैं उनकी संख्या पाँच है। ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। शेष गुफाएं कितनी हैं? पांच गुफाएं यहाँ पर शेष बची हुई हैं। प्रश्न है, मध्य प्रदेश में कितने प्रकार के पर्यटन स्थल हैं? तो मध्य प्रदेश में सात प्रकार के पर्यटन स्थल हैं। हम एक एक करके पढ़ रहे हैं। प्राचीन गुफाएं हैं, ऐतिहासिक दुर्ग दूसरा पर्यटन स्थल, राजकीय महल, समाधि और मकबरे के बारे में पर्यटन स्थल से बन जाता है, धार्मिक तीर्थ स्थल और राष्ट्रीय उद्यान और हिल स्टेशन, यह सात प्रकार के मध्य प्रदेश में पर्यटन स्थल हैं। इस तरह के प्रश्न व्यापम अधिकतर पूछ लेता है कभी-कभी, लेकिन हमारे MPPSC के सिलेबस में इस बार पर्यटन स्थल स्पेशल पूछा है, स्पेशल सिलेबस में दिया गया है, तो इस तरह के प्रश्न बनने की पूरी संभावना अब बन गई है। केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में जैवमंडल रिजर्व घोषित कर दिया है? मध्य प्रदेश के कौन से क्षेत्र को जैवमंडल रिजर्व घोषित कर दिया है केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने? तो इसका आंसर रहेगा पचमढ़ी। किसको किया है? पचमढ़ी को जैव रिजर्व घोषित कर दिया है। मंत्रालय द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व में घोषित यह प्रदेश का पहला, ठीक है, प्रदेश का पहला था और लेकिन देश का यह दसवां बायोस्फीयर रिजर्व था, ठीक है, याद रख लें आप। वन एवं पर्यावरण पर्यावरण मंत्रालय द्वारा घोषित यह प्रदेश का पहला और देश का दसवां यह क्षेत्र था। पर्यटन विकास निगम कहाँ पर स्थित है? तो पर्यटन विकास निगम भोपाल में स्थित है। इसकी स्थापना आपसे पूछ ले तो वर्ष 1975 में इसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, खजुराहो किस जिले में स्थित है? बिल्कुल सरल प्रश्न, टीकमगढ़ जिले में स्थित है दोस्तों। कल भी हमने बताया था आपको, खजुराहो यूनेस्को की साइट है, यूनेस्को की विश्व धरोहर वर्ल्ड हेरिटेज साइट में से एक है और इसको विश्व धरोहर की सूची में यूनेस्को ने 1986 में शामिल किया था। चंदेल राजाओं ने इसको दस सौ सॉरी नौ सौ पचास से दस सौ पचास ईस्वी के मध्य में इनका निर्माण करवाया था। किनका? इनका निर्माण करवाया गया था।
विश्व विश्वविख्यात खजुराहो मंदिर का निर्माण चंदेल राजाओं ने कब करवाया था? तो हमने ऊपर देख लिया दस सौ पचास, नौ सौ पचास से दस सौ पचास के बीच में, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, चीनी यात्री हुएंग सांग ने किस स्थान का भ्रमण किया था? तो देखिए ऑप्शन में जो दिया है इस, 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 इसके हिसाब से हमें आंसर देना है। तो यहाँ पर आप देखें महेश्वर इसका करेक्ट आंसर रहेगा, मतलब कि महिष्मती ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। इन्होंने कहाँ की यात्रा की थी दोस्तों? इन्होंने की थी महेश्वर, महिष्मती की इन्होंने यात्रा की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश सरकार ने दो हज़ार आठ को किस दो हज़ार आठ में किस स्थान को धार्मिक पर्यटन स्थल घोषित किया? तो कौन सा वह स्थान है जिसको मध्य प्रदेश सरकार ने वर्ष दो हज़ार आठ में धार्मिक पर्यटन स्थल घोषित कर दिया था? तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसका आंसर रहेगा बावन गजा, ठीक है, जो कि बड़वानी जिले में स्थित है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। दो हज़ार आठ याद रखें, यहाँ पर हम सन से इसको समझ पा रहे हैं। दो हज़ार आठ में बड़वानी जिले में जो भगवान आदिनाथ की मूर्ति है, इसको जनवरी दो हज़ार आठ में इसको शामिल कर लिया गया, ठीक है, पर्यटन स्थल में मध्य प्रदेश सरकार ने। आगे हम देखते हैं अगला प्रश्न, देश का पहला शहीद मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ स्थापित किया गया है? तो देश का पहला शहीद मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थापित किया गया है दोस्तों? तो इसका आंसर रहेगा मुरैना में। कहाँ पर किया गया है? मुरैना इसका करेक्ट आंसर रहेगा। वर्ष दो हज़ार आठ में इस मंदिर को बनाया है और हमारे स्वतंत्रता सेनानी, महान स्वतंत्रता सेनानी राम प्रसाद बिस्मिल की स्मृति में इसको बनाया गया है दोस्तों, वर्ष दो हज़ार आठ में। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप लाइक ज़रूर करें और कमेंट्स करके मुझे बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किसमें चाहिए। अधिकतर कमेंट्स मुझे इसी पर्यटन स्थल के रहे तो मैंने इसको बना दिया। अब सीरीज़ हम आगे जो स्टार्ट करेंगे इस इसी मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में हमें प्राचीन का स्टार्ट करना है, प्राचीन हिस्ट्री की या मेडिवल हिस्ट्री की या फिर आधुनिक भारत की, जल्दी से बता दो मुझे कमेंट्स करके, तो मैं उसी चीज़ के कल वीडियो बनाना स्टार्ट कर दूंगा। आगे हम देखते हैं अटल बिहारी वाजपेयी पार्क किस नाम से अधिक जाना जाता है? तो यदि आप इंदौर से हैं तो यह इंदौर में रीजनल पार्क के नाम से जाना जाता है। कब जाना जाता है दोस्तों? रीजनल पार्क के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यह सौ एकड़ में बना हुआ है और बीस फरवरी दो हज़ार ग्यारह को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसको जो है इसका उद्घाटन किया था। मतलब कि बीस फरवरी दो हज़ार ग्यारह को मैं भी इस स्थान पर गया था दोस्तों। उस समय मैं कॉलेज में रहा होऊंगा। जिस दिन इसका इनॉग्रेट इस पार्क को खोला गया था उस दिन वहाँ पर मैं इस पर्यटन स्थल में गया था। मतलब बीस फरवरी की डेट है, बीस फरवरी दो हज़ार ग्यारह को गया था। आगे हम देखते हैं मध्य प्रदेश में को खालिस्तान में सर्वश्रेष्ठ पर्यटन राज्य पुरस्कार मिला। तो इस तरह के प्रश्न अलग हैं। वर्ष दो हज़ार तेरह में इतना इम्पोर्टेंट यह है नहीं।
चलिए 2016 में भी, चलिए इस प्रश्न को देख लेते हैं। राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार 2016 में पर्यटन स्थल स्मारकों को सर्वश्रेष्ठ संरक्षित और निष्क्रिय मैत्रीपूर्ण स्मारक से सम्मानित किया गया। तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसका आंसर रहेगा 2016 में अमरकंटक को किया गया। क्या रहेगा? अमरकंटक को किया गया। आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं कि अमरकंटक को प्राचीन नाम, अमरकंटक के प्राचीन नाम से हम और किस नाम से जानते हैं, आप मुझे कमेंट्स करके बता दीजिए। नेक्स्ट वीडियो हमारा जो रहेगा वह रहेगा प्राकृतिक पर्यटन स्थल का। इसके बाद हमारी सीरीज स्टार्ट करेंगे हम मध्य प्रदेश हिस्ट्री की। उसको एग्जाम से पहले पूरी मध्य प्रदेश हिस्ट्री कंप्लीट करने की है, लेकिन आपको पढ़ना पहले क्या है, मेडिवल, मॉडर्न या फिर आपको प्राचीन पढ़ना है, एंशिएंट पढ़ना है, आप मुझे कमेंट्स करके बता दें। प्रश्न है, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित इमारतों में से किसने वास्तुकला के लिए आगा खां पुरस्कार जीता? वास्तुकला के लिए आगा खां पुरस्कार किसने जीता दोस्तों? तो यहाँ पर रहेगा विधानसभा भवन। किसने जीता है? विधानसभा भवन ने जो है वास्तुकला के लिए आगा खां पुरस्कार जीता है। जो आगा खां पुरस्कार है यह 1977 में इसको स्थापित किया गया है। किस कब किया गया है? 1977 में यह पुरस्कार स्थापित किया गया था। और उन्नीस सौ अंठानबे में, कब? उन्नीस सौ अंठानबे में यह पुरस्कार विधानसभा भवन ने जीता था। उन्नीस सौ छियानवे से तो हमारी नई संसद भवन, जिसको हम इंदिरा गांधी भवन के नाम से भी जानते हैं, वहाँ पर इसको लाया गया था और दो साल के बाद ही इसको आगा खां अवार्ड मिल गया था। शिवपुरी में प्रश्न आप देखें, करवाला क्या है? ठीक है, ठीक है, करवाला ये नाम ही है इसका दोस्तों, इस तरह से करवाला क्या है? आप यदि शिवपुरी से हैं तो बता सकते हैं यह क्या है, पर्यावरण पर्यटन केंद्र है। ये ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। शिवपुरी में स्थित है। शिवपुरी मध्य प्रदेश की प्रथम पर्यटन नगरी के नाम से हम जानते हैं। दोस्तों आप इसकी इसकी PDF जाके टेलीग्राम या यहाँ पर आप देखें Gurukulam Indore ही सर्च करें, क्योंकि ऑनलाइन गुरुकुलम वाला चैनल में हमारी कुछ दिक्कत आ गई है, वह शायद डिलीट हो सकता है अठारह को। तो आप यदि ऑनलाइन गुरुकुलम में है तो Gurukulam indore में शिफ्ट कर जाइए, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो आप वहाँ जाके इसको देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।